क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत मैं। कर्तव्य पथ पर जो भी मिला यह भी सही वह भी सही। वरदान नहीं मांगूँगा, हो कुछ भी पर हार नहीं मानूँगा। दोस्तों, आज मैं भाजपा का बात कर रहा हूँ, जो अपना सफ़र दो सीट से लेकर आज पूर्ण बहुमत के ओर अग्रसर है। फ्रेंड्स, हम लोगों को अभी उन लोगों से बहुत कुछ सीखना होगा कि हम लोग बहुत जल्द हार मान लेते हैं अपनी ज़िंदगी से, अपने कर्तव्य को पालन नहीं करते, अपने विचारधारा पर काम नहीं करते। हमें उन लोगों से सीखना है। तो चलिए दोस्तों, आज भाजपा का स्थापना हुआ था 6 अप्रैल को, तो उसी दिन आज हम लोग बताते हैं भाजपा का कैसे उदय हुआ और भाजपा का कैसे क्या-क्या सफ़र रहा और आज भाजपा का क्या पूरे भारत में स्थिति है, उस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बात करें उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, तो Shyama Prasad Mukherjee ने जनसंघ की स्थापना की थी। ये जो जनसंघ है ये एक आरएसएस का ही पार्ट है। तो Shyama Prasad Mukherjee ने क्या किया, उन्नीस सौ इक्यावन में जनसंघ की स्थापना किया। फिर 1977 में आप लोगों को पता ही है, इंदिरा गांधी द्वारा लगाए गए आपातकाल के बाद में कुछ अन्य दलों के साथ जनसंघ के विलय से जनता पार्टी अस्तित्व में आई। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जनता पार्टी में क्या हुआ, जनसंघ मिल गया। फिर जिस आज का जो दिन है 6 अप्रैल, यह बात है 6 अप्रैल 1980 की। उसी समय जनता पार्टी टूट गई और Atal Bihari Vajpayee के नेतृत्व में Bharatiya Janata Party यानी भाजपा का गठन हुआ। भाजपा के प्रथम अध्यक्ष वाजपेयी जी बने थे। फिर उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में Atal Bihari Vajpayee के नेतृत्व में भाजपा ने शुरुआत में नरम रुख अपनाया था। हालांकि उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा चुनाव में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद पार्टी में विचारधारा को लेकर मंथन हुआ। फिर उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में भाजपा का कमान अपेक्षाकृत सख्त छवि वाले Lal Krishna Advani के हाथों में आई। यहीं से धीरे धीरे पार्टी ने खुद को मजबूत करना शुरू कर दिया। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने समझा कि उन्नीस सौ इक्यावन में क्या हुआ, जनसंघ की स्थापना हुई जो कि Shyama Prasad Mukherjee ने किया। फिर क्या हुआ कि 1977 ईस्वी में जो जनसंघ है वो जनता पार्टी के साथ विलय किया।
फिर 6 अप्रैल 1980 को जनता पार्टी से टूटकर BJP यानी Bharatiya Janata Party का उदय हुआ। फिर उन्नीस सौ चौरासी में वाजपेयी के नेतृत्व में लोकसभा का चुनाव लड़ा गया, लेकिन वहाँ से हार गए। फिर वाजपेयी का नेतृत्व से हाथ से हट करके अब किसे मिल गया? Lal Krishna Advani को नेतृत्व मिल गया। वहाँ से धीरे धीरे भाजपा कभी पीछे मुड़कर नहीं देखी, हमेशा आगे की ओर ही देखा। चलिए दोस्त, अब हम लोग बात करेंगे भाजपा का लोकसभा का सफ़र, कि लोकसभा में क्या सफ़र रहा है, उस पर चर्चा। उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी का बात है, जब भाजपा ने लोकसभा का चुनाव लड़ा तो मात्र उनको सिर्फ दो सीट ही मिली। तो जब भाजपा को सिर्फ दो सीट मिली तो उसके अंदर उथल पुथल मच गया कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। उसी कारण से जो Atal Bihari Vajpayee थे, उन्होंने कहा, अंधेरा छटेगा, सूरज निकलेगा, कमल खिलेगा। और यह बात सबको पता नहीं था कि आज वो कितना सत्य होगा और आज कितना कारगर सिद्ध होगा। फिर भाजपा ने उन्नीस सौ नवासी में पचासी सीट पर जीत हासिल की और बीपी सिंह के नेतृत्व में नेशनल फ्रंट की सरकार को समर्थन दिया। फिर भाजपा ने 1991 उन्नीस सौ इक्यानवे में भाजपा ने सरकार से समर्थन वापस ले लिया और पुनः चुनाव हुए। इस बार भाजपा को 120 सीट पर जीत मिली। तो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए कि पहले उसे दो सीट मिले, फिर पचासी, फिर 120, तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, बढ़ ही रहा है। जिस प्रकार से उन्होंने कहा, अंधेरा छटेगा, सूरज निकलेगा और कमल खिलेगा। फिर बात आती है उन्नीस सौ छियानवे में, 1996 में एक सौ पैंसठ सीट के साथ भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनी। हालांकि पूर्ण बहुमत नहीं जुटा पाने के कारण वाजपेयी के नेतृत्व में बनी सरकार मात्र तेरह दिन में गिर गई। जब तेरह दिन में सरकार गिरी तो Atal Bihari Vajpayee ने फिर कुछ बातें कही जो आज हम लोगों को ये 2022 में देखने को मिलता है। उन्होंने कहा, आज हमारी सरकार मात्र एक वोट से गिर गई है। हमारे कम सदस्य होने पर कांग्रेस हम पर हंस रही है, लेकिन ये बात कांग्रेस कतई न भूले कि एक दिन ऐसा आएगा कि पूरे देश, पूरे भारत में हमारी सरकार होगी और पूरा देश कांग्रेस पर हंस रहा होगा। तो फ्रेंड्स, अभी आपको भी महसूस हो रहा होगा कि ये बात Atal Bihari Vajpayee का शत प्रतिशत सत्य नज़र आ रहा है।
फिर हम लोग बात करते हैं उन्नीस सौ अंठानवे का, तो भाजपा ने एक सौ बेरासी सीटों पर जीत हासिल की। भाजपा की अगुवाई वाले राजग ने केंद्र में सरकार बनाई और वाजपेयी के नेतृत्व में सरकार तेरह महीने चली। तो फ्रेंड्स, उन्नीस सौ छियानवे में क्या हुआ कि भाजपा जो थी तेरह दिन का ही सरकार बना पाई, क्योंकि वो बहुमत नहीं जुटा पाई। तो BJP को लगा कि हम अकेले सत्ता में नहीं आ सकते, तो उन्होंने उन्नीस सौ अंठानवे में राजग मतलब NDA आया। जब NDA आ गया अस्तित्व में तो उन्नीस सौ अंठानवे में ही क्या किया, Atal Bihari Vajpayee ने सभी और जो सभी पार्टियां हैं उन सब पार्टियों को आह्वान किया और उन्होंने सबको बुलाते हुए Atal Bihari Vajpayee ने कहा, बाधाएं आती हैं आए, घिरे पर ले की घोर घटाएं, पांवों के नीचे अंगारे, सिर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों में हंसते हंसते आग लगाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। तो उन्होंने सभी अन्य कांग्रेस पार्टियों, गैर कांग्रेस पार्टियों को कहा कि हम लोगों को आपस में मिलकर एक राजग बनाना पड़ेगा, सबको मिलना होगा। जब हम लोग मिलेंगे तभी हम लोग उन्हें प्रतिनिधित्व कर सकते हैं, उन्हें मुकाबला दे सकते हैं। और उसी का हर्ष हुआ कि उन्नीस सौ अंठानवे के बाद क्या हुआ कि उन्नीस सौ अंठानवे में उन्होंने सत्ता बनाया और तेरह महीने तक सरकार चली। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे का बात आता है तो भाजपा को फिर एक सौ बेरासी सीटें मिली और राजग ने 303 सीटों पर जीत हासिल की और वाजपेयी के नेतृत्व में फिर सरकार बनी और इन्होंने अपनी पूरी कार्यकाल पूरा किया। तो फ्रेंड, जैसा कि हम लोग अभी देख रहे हैं कि उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ छः अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी में क्या हुआ कि भाजपा का गठन हुआ। जब उन्नीस सौ चौरासी का चुनाव हुआ तो उन्हें दो सीटें मिली। फिर उन्नीस सौ नवासी में क्या हुआ कि उन्हें पचासी सीटें, फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में एक सौ बीस सीटें, उन्नीस सौ छियानवे में एक सौ पैंसठ सीटें और उन्नीस सौ अंठानवे में एक सौ बेरासी और उन्नीस सौ निन्यानवे भी एक सौ बेरासी सीटें मिली। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, प्रोग्रेस में भी जा रहा है। और जब ये NDA का फॉर्म किया, राजग का फॉर्म किया, बहुत सारे पार्टियों को आपस में मिलाया, तब जाके ये क्या बहुमत में आ सकी और सत्ता में ये आ सकी। अब हम लोग बात करते हैं 2004 की। तो 2004, 2009 फिर भाजपा के लिए बहुत ही निराशाजनक प्रदर्शन रहा। भारत उदय अभियान बुरी तरह विफल रहा। राजग को अप्रत्याशित हार का सामना करना पड़ा। भाजपा को मात्र 138 सीटें मिली। तो यहाँ पे क्या हुआ, डिक्रीज होना स्टार्ट कर गया। फिर 2009 का बात आया तो राजग को फिर हार मिली। एक सौ सोलह सीटों के साथ भाजपा मुख्य विपक्षी दल रही।
फिर उसके बाद सबको पता है, हर हर मोदी, घर घर मोदी। फिर क्या हुआ कि भाजपा में मोदी लहर आया और इस तरह से लहर आया कि पूरा का पूरा देश इस लहर को नतमस्तक होकर एक साथ मिलकर एकजुट होकर चलने का साथ दिया। 2014 में Narendra Modi के नेतृत्व में भाजपा ने शानदार वापसी की। पार्टी ने अकेले दो सीटों पर जीत हासिल करते हुए बहुमत के आंकड़े दो सौ बहत्तर को पार कर लिया। राजग को 336 सीट पर जीत मिली और Narendra Modi ने प्रधानमंत्री पद संभाला। फिर 2019 का बात आती है तो सभी चुनावी पंडितों को झुटलाते हुए भाजपा ने पिछली बार से भी बेहतर प्रदर्शन किया और पार्टी को 303 सीटें और राजग को कुल तीन सौ तिरपन सीटें मिली। Narendra Modi दूसरी बार प्रधानमंत्री फिर बने। तो अब BJP जो है क्या है कि पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा, अब क्या है कि वो आगे की ओर देखते ही जा रहे हैं। अब 2024 में फिर चुनाव आएंगे और आप लोग ही कमेंट करके बताएं कि इस बार सरकार किसकी आएगी 2024 में। चलिए अब हम लोग बात करते हैं भाजपा की 2012 2022 की स्थिति कि भाजपा को जो केंद्र में तो सरकार है ही, अब राज्य में क्या स्थिति है उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करते हैं। भाजपा आज सत्रह राज्य में भाजपा और उसके गठबंधन के सरकार हैं। अगर हम बात करें केंद्र शासित प्रदेश तो वहाँ पुडुचेरी में एक केंद्र शासित प्रदेश में भी है। फिर अगर बात करें कि कितने भूभाग में फैला हुआ है तो चौवालीस प्रतिशत भूभाग में फैला हुआ है भाजपा। अगर जनसंख्या को बात करें कि कितने जनसंख्या को प्रभावित मतलब सरकारों के फैसलों का प्रभाव पड़ता है, क्योंकि मतलब क्या है कि जो सरकारें हैं कि उस सरकार अगर केंद्र का सरकार अगर भाजपा का सरकार रहेगा तो वो अपना ही फैसला देगा, तो वो कितने प्रतिशत को इफेक्ट करता है जनसंख्या, तो वो जनसंख्या कितना है 49.5, मतलब कि 50 प्रतिशत जनसंख्या को क्या है कि भाजपा के सरकार का फैसला पर प्रभाव पड़ता है। तो हम लोगों ने चर्चा किया क्या भाजपा की 2022 की स्थिति क्या है राज्यों में। तो अभी सत्रह राज्य में भाजपा का सरकार है, उसमें गठबंधन का सरकार है, उनका खुद का सरकार है। दूसरा कि एक केंद्र शासित प्रदेश में सरकार है। तीसरा बात कि चौवालीस प्रतिशत भूभाग में फैला है। चौथा कि उनचास पॉइंट पाँच प्रतिशत जनसंख्या को भाजपा में सरकार फैला है। अब हम लोग बात करें कि भाजपा का स्वर्ण काल कब था, तो स्वर्ण काल भाजपा का 2018 का वर्ष होता है, जब भाजपा के अंदर 20 राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश था। लेकिन अगर अब हम बात करें अभी 2022 में कितने हैं, तो 2022 में 17 राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश है।
अब क्या है कि वहाँ पे कितने 21, यहाँ पे कितने 18, तो मतलब तीन राज्य का हानि हुआ। तो वह कौन कौन सा राज्य है? छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र। तो यहाँ पे उन्हें हानि मिला है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करें NDA की। इसे इंग्लिश में बोलते हैं National Democratic Alliance और हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। जैसा कि हम लोगों ने पहले ही बोला कि उन्नीस सौ अंठानवे में क्या हुआ कि NDA का फॉर्मेशन किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि BJP को लगा कि हम अकेले लड़ करके सत्ता में नहीं आ सकते हैं, इसलिए उन्होंने क्या किया, और भी सदस्य देशों को मिलाया। तो इसे फाउंडर किस कौन थे? अगर फाउंडर का बात करें तो Atal Bihari Vajpayee थे, Lal Krishna Advani थे, प्रमोद महाजन थे। तो इन लोगों ने मिलकर क्या किया, NDA राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में राजग बोलते हैं। इसमें बड़ी बड़ी पार्टियां कौन कौन सी है NDA में? BJP, JDU, LJP, AIADMK और ऐसे बहुत सारी पार्टियां हैं। तो सेंट्रल में कब कब रूल किया? उन्नीस सौ अंठानवे से रूल करना स्टार्ट किया और आज 2014 तक तो किया ही, और अभी भी अगर हम बात करें 2019 चुनाव तक NDA का ही सरकार है। तो इन लोगों का आइडियोलॉजी क्या है? इन लोगों का आइडियोलॉजी बिग टेंट है। चलिए फ्रेंड्स, आज जो महत्वपूर्ण 6 अप्रैल है, 6 अप्रैल 2022, जो कि बयालीसवीं वर्षगांठ Bharatiya Janata Party बना रही है, उस पर एक नज़र डालते हैं कि भाजपा के अंदर क्या-क्या है, उनसे क्या शॉर्ट नोट्स हैं। अगर हम BJP का फुल फॉर्म का बात करें तो उनका फुल फॉर्म है Bharatiya Janata Party, जिसका स्थापना 6 अप्रैल 1980 में हुआ। इनका स्थापना कैसे हुआ, जैसा कि हम लोगों पहले नहीं बता चुका हूँ कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में जनसंघ बना, फिर 1977 में जनता पार्टी के साथ में मिला, फिर 1980 से क्या हुआ, अलग होकर के क्या हुआ, BJP का फॉर्मेशन हुआ। अगर बात करें BJP का विचारधारा क्या है, हिंदू राष्ट्र, राष्ट्रवाद, आर्थिक उदारीकरण, अखंड मानवतावाद। तो ये सब BJP के विचारधाराएं हैं और आज तक BJP अपने इतिहास में कभी भी अपने विचारधारा से अपना मोल नहीं किया है। अब बात करें BJP का मुख्य पत्र क्या है, तो उसका कमल संदेश मुख्य पत्र है। इसके संपादक कौन है? प्रभात झा। BJP का रंग का बात करें तो भगवा और हरा है।
अगर हाल के वर्तमान के BJP दल अध्यक्ष का बात करें तो वो जेपी नड्डा हैं। अगर नेता लोकसभा का बात करें तो वो Narendra Modi जी हैं। अगर नेता राज्यसभा का बात करें तो थावरचंद गहलोत हैं। और गठबंधन BJP किसके साथ किया है वो उन्नीस सौ अंठानवे में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी NDA से किया। अब हम लोग शाखाएं के बात करें BJP के क्या-क्या शाखाएं हैं, तो BJP के जो शाखाएं हैं, एक युवा, दूसरा महिला, तीसरा किसान। युवा है भारतीय जनता युवा मोर्चा, जो एबीवीपी बहुत ज़्यादा चर्चित में रहते हैं। दूसरा है महिला, भाजपा महिला मोर्चा। तीसरा है किसान, भाजपा किसान मोर्चा। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने इस वीडियो में भाजपा के उदय के बारे में हम लोगों ने समझा। और अंत में मैं Atal Bihari Vajpayee के जो लाइन मैंने पहले भी कहा कि हमारे जो ज़िंदगी हैं वह एक संघर्ष है और हमें हर संघर्ष को, हर मुसीबत को नतमस्तक होकर उसे स्वीकार करना होगा और उसे अच्छे प्रकार से उसको, उस जो स्ट्रगल है उसको टैकल करना ही होगा। तो Atal Bihari Vajpayee के जो मैंने पहले भी कहा है, क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं भयभीत मैं, कर्तव्य पथ पर जो भी मिला यह भी सही वह भी सही, वरदान नहीं मांगूंगा हो कुछ पर हार नहीं मानूंगा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को भी अपनी ज़िंदगी में कभी हार नहीं मानना है और अपने कर्तव्य को, अपने कर्म को अपने शत प्रतिशत देना है और आगे बढ़ना है और देश के विकास में सहयोग करना है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and have a nice day.